तो guys welcome back to my YouTube channel. आज हम देखने वाले khan sir के पावरफुल मोटिवेशनल वीडियो। वीडियो को आखिरी तक जरूर देखना, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
अठारह से पच्चीस के बीच का एज है ना, विद्यार्थी को इसी में बना देता है और इसी में बिगाड़ देता है। अच्छा, बनाएगा तो ऐसा कि दुनिया देखेगी, बिगाड़ेगा ऐसा कि ओकरा खुदे देखने का मन ना करेगा। इस एज को कंट्रोल करके रख लीजिएगा, समझा? अच्छा, पढ़ने लिखने का ही एक उम्र फिक्स है, बाकी किसी चीज के लिए उम्र फिक्स नहीं है। आप लाल पीला हरा छब्बीस के एज में भी आराम से कर सकते हैं। छब्बीस सलमान खान थोड़े हो जाएंगे आप।
बिल्कुल सही कहा,
दूसरा मिल ही जाएगा, मतलब जिंदगी तुमने दूसरे पे डिपेंडेंट बना दी हो, नहीं भी मिलेगा अकेले नहीं जी सकते हो। क्या थिंकिंग रखे हो कि कोई जरूरी है जिंदगी में मिलना ही मिलना? अकेले जी के देखो, ना रोना धोना ना बाबू सोना, सिंगल रहना। आजकल के यंग जनरेशन को माँ बाप ना थाली में सजा के चीजें दे दे रहे हैं कि बेटा ये पैसे ले लो, हॉस्टल में फीस दे देना, ये पैसा ले लो बाबू, ये तुम मेस में दे देना, ये खाना खा लेना, सब कुछ होकला के बाद ये पॉकेट खर्च ले लो, अतनी मम्मी चोरवा के दे देती है कुछ पैसा, बाबू खा लेना बाहर में, जूस वूस पी लेना। जब इतनी सुख शांति जब मिलती है ना, तो इंसान को लगने लगता है ना कि अब वो एक और इंसान की जिंदगी अच्छे से पाल सकता है। इसलिए अब उसके मन में जिज्ञासा और उम्मीद जगने लगती है, काश मेरा भी कोई होता। लेकिन जिस दिन आपकी हालत सुदामा की तरह हो जाएगी ना, समझ में आ गया ना, अपने खाए को पैसा नहीं रहेगा ना, सामने से कोनो मुस्कुराएगी ना तो आपको डर लग जाएगा, यार छोड़ दो, ज्यादा बात करेंगे तो मेरा पोल खुल जाएगा कि हमारी औकात क्या है, हमारी हैसियत। याद रखना बाबू, अगर लड़का कामयाब नहीं है, ये बहुत कठोर सच है, लड़के लोग अगर आप कामयाब नहीं हैं तो आपको कोई पूछने वाला नहीं है। लड़कों की कभी भी पूजा न होती, उनकी कामयाबी की होती है। और लड़का अगर बेरोजगार है ना, अगर कामयाब नहीं है, कितना भी डिसिप्लिन वाला है, कितना भी समझदार है, कितना भी तरीका, उसे कोई नहीं पूछता है। याद रखना बाबू, अगर आप कामयाब नहीं होंगे तो कोई ना कोई अमीर घर का आएगा, कोई कामयाब होके आएगा, आपके सामने लेकर जाएगा और आप लड़की को बदनाम करेंगे कि वो बेवफा है।
बिल्कुल सही कहा,
अरे तुम देर से कामयाब। ये दुनिया बहुत खराब है, उसी के संघर्ष की अहमियत समझती है जो कामयाब हुआ है। लाख संघर्ष करिए, अगर कामयाब नहीं होंगे तो कोई वैल्यू नहीं देगी दुनिया, कोई वैल्यू नहीं।
बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल सही कहा।
अगर दुख ना आए ना तो इंसान अपने आप को भगवान समझ बैठेगा, अपनी औकात भूल जाएगा इंसान। कोरोना आके हम लोग को हमारी औकात दिखा के गया था कि कितनों पैसा वाले हो जाओगे, कितनों बड़े हो जाओगे, औकात में रहना, दो मिनट में सब शांत हो जाएगा, प्रकृति अगर घूम गई तो यार।
तो सुख दुख जीवन का हिस्सा होता है, लेकिन दुख बहुत पहाड़ लगता है, लेकिन बहुत कुछ सिखा के जाता है और बहुत चेहरों की पहचान भी करा के जाता है। समझा कि नहीं क्या? हम आपको जीवन का तजुर्बा बता रहे हैं, इसीलिए हम शुरू में ही बोले थे बहुत दूर तक जाना पड़ता है ये जानने के लिए कि पास कौन था। इसे सब पे भरोसा नहीं कीजिए।
बिल्कुल सही कहा। बिल्कुल सही।
हर जरूरी चीज ऊपर वाला आपको मुफ्त में दिया है। जीने के लिए ऑक्सीजन पैसा नहीं लिया है, पीने के लिए पानी पैसा नहीं दिया, लेकिन लोगों ने पानी को गंदा किया, फिर इसको धंधा बना दिया और पानी बेचने लगे। शिक्षा भी फ्री होनी चाहिए थी, लेकिन लोगों ने पहले इसे गंदा किया, फिर इसे धंधा बना दिया। कि आपके घर की जरूरत है, माँ बाप का सपना है, आपके लिए कोई इंतजार कर रहा है, ये जरूरी है आपको। अगर सफल नहीं हो गए तो पूरी समाज आपको ताना मारेगा। ज्यादा पड़ोस में, दोस्तों में और रिश्तेदारों में ढोल पीटने की जरूरत नहीं है कि आप क्या कर रहे हैं। शुतुरमुर्ग की तरह मुंह छिपाने से समस्याएं नहीं खत्म हो जाती हैं, समस्याओं से लड़ना पड़ता है। हम बात नहीं करेंगे कई तारीख तक, उसके बाद संपर्क किया जाएगा। ये जो होते हैं सब ना दीमक मानसिकता वाले, बार बात पे हम खाना नहीं खाएंगे, हम बात नहीं करेंगे, हम नहीं करेंगे, भाग यहां से। हाँ, एक तारा टूटने से आसमान कभी सूना नहीं होता। सर अगर बोल दिया जीवन भर बात नहीं करेंगे तो, अगर वो बोला है सामने वाला, it mean उसके जीवन में आपकी कोई अहमियत नहीं है। आपने तो नहीं बोला है। धोखा देना पाप है, धोखा खाना नहीं है।
राइट, बिल्कुल सही कहा।
पूछता है कि सर आपकी गर्लफ्रेंड है? अरे बबुआ इतना टाइम है अपना शक्ल देखने को है नहीं। <laughs> और जिनकी गर्लफ्रेंड होती है ना बाबू, वो कभी भी इतना आगे नहीं जा पाते हैं कि इंडिया लेवल तक अपनी पहचान बना ले। छब्बीस साल एज है मेरी, छब्बीस साल में आदमी गर्लफ्रेंड घुमाता ना, आज अपने मोहल्ले गली तक में ही रह जाता। जिस दिन आपको डर लगने लगेगा ना बहुत पढ़ना है, समझिएगा आप सफलता के रास्ते में। जिस दिन डर नहीं लगेगा ना आपको, अरे हो जाएगा मेरा, आप भी जाएंगे होलसेल में। क्योंकि सफलता इतना कठिन परिश्रम मांगती है कि अच्छा अच्छा इंसान डर जाता है। ये समय दोबारा नहीं मिलेगा स्टूडेंट लाइफ में। आज से पांच साल बाद आप जो चाहे वो भी कर सकते हैं, बट ये पांच साल चला गया ना, ये वाला एज पढ़ाई नहीं हो पाएगा।
बिल्कुल सही कहा।
ये जो कच्ची उम्र में अट्रैक्शन को प्रेम समझ बैठते हो और इसके पीछे अपनी जवानी का सबसे कीमती समय बर्बाद करते हो, इससे जीवन में बड़ी परेशानी आने वाली है। एक बात याद रखिएगा, मृत्यु इंसान को आती है, यादों को नहीं। मसला ये नहीं होगा कि आपके दिन बुरे हो जाएंगे, मसला ये होगा कि वो दिन जवानी के होंगे। और इतनी कम उम्र में कौन कौन से दौर देखोगे? पैसा, रिश्ते, प्यार, धोखा, ये सब दौर देख लेना चाहते हो, टूट के बिखर जाओगे। इन्हीं सब का परिणाम है कि पत्नियां प्रेमिकाएं होना चाहती है और प्रेमिकाएं पत्नियां होना चाहती है। शायद ही कोई पुरुष किसी स्त्री को पूरी तरीके से मिल पाया। एक समय के बाद सोचोगे कि सारी उम्र मोहब्बत में कट गई, लेकिन एक शख्स भी तुम्हारा ना हुआ। हो सकता है कि तुमने उस जैसा कभी नहीं देखा होगा, तुम्हें उस जैसा कभी ना मिले, लेकिन अगर आज तुमने कुछ भी नहीं किया, अगर इस समय से अपने आप को नहीं बनाया, तो दिक्कत यह है कि मिलेगा वो भी नहीं। मेरी इतनी बातों के बावजूद भी आप में से बहुत कम विद्यार्थी ऐसे होंगे जो बातों को समझ रहे होंगे या बातों को मान लेंगे। आखिरकार कौन सीखता है बातों से? जिंदगी में हर किसी को सीखने के लिए एक हादसा जरूरी है।
राइट, बिल्कुल सही।
लेकिन ये पता नहीं क्या आजकल के लड़कों को हो गया है ना, शो ऑफ की दुनिया से इतना नफरत रहता है आपको ना, दिखावा करता है सब, मत पूछिए। यहाँ पे फोर व्हीलर नया नया ले लेगा ना तो उसका शीशा डाउन कर देगा, आप खूब हाई स्पीड में गाना बजाएगा कि लोग देखो देखो कि हमरे लगे फोर व्हीलर है। अरे बैल कहीं का, आपने चलाएगा इसे ये ये ये। कभी दिखावे की दुनिया में मत रहिएगा, समझ आ गया कि नहीं आ गया? चाहे जितना कामयाब हो जाइए, कामयाब जितना हो जाइए एकदम शालीनता से रहिए कि आपके बगल वाले आदमी को जब पता चले तो दंग रह जाए, अरे बाप रे बाप, इसको तो हम अंडर एस्टिमेट कर रहे थे। आजकल के रिश्ते भी ना ब्लूटूथ की तरह हो गए हैं, दूरी होते ही सर्चिंग फॉर न्यू डिवाइस। बहुत क्षणिकता आ गई है ये सब चीजों से।
जिंदगी में एक चीज ध्यान रखना, आप जिन चीजों के पीछे भाग रहे हो वो चीजें आपको जिस दिन मिलेगी उस दिन के बाद से आपकी उनको लेकर के इच्छा शक्ति कम हो जाएगी। आप बचपन में एक रुपये की आइसक्रीम खाने के लिए भी कितना ललचाते थे, आपका मन कितना करता था। भरी दोपहर में, भरी गर्मी में जैसे ही आपको आइसक्रीम वाले की घंटी सुनाई देती थी आप धूप में भागते हुए जाते थे। उस समय दिक्कत ये थी कि हमें एक एक रुपये के लिए घर वालों से संघर्ष करना पड़ता था। आज हमारे पास आइसक्रीम खाने जितने पैसे हैं लेकिन उनको खाने का मन नहीं है। बात वहीं की वहीं है सर, सीमित संसाधनों के साथ जीवन जीने का मजा आता है, क्योंकि हम फिर वो चीजें पाने की कोशिश करते हैं जो चीजें हमारे पास नहीं है।
राइट,
जरूरत से ज्यादा चीजें जब आपको मिलने लग जाती है तो उन्हें पाने का जो जुनून होता है वो कम होता जाता है, इच्छा कम होने लगती है, जीने का मजा खत्म हो जाता है।
क्या बात है, मस्त, क्या बात है।
इसीलिए कभी भी ये मत सोचिए कि आपको सब कुछ प्राप्त हो जाए। जिंदगी पर्याप्त तभी है जब आपके पास चीजों की अपर्याप्तता है। अगर आपको जो चीजें चाहिए उनकी पर्याप्तता होने लगी तो मेरा विश्वास मानिए कि जीवन जीने का जो मजा है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा।
राइट, बिल्कुल सही।
दुनिया में पढ़ाई एक ऐसा चीज है ना जो उम्र के साथ साथ ही अच्छा लगता है, बाकी कोई काम आप चाहे जिस उम्र में करना चाहे आप कर सकते हैं। लेकिन आप बताओ कि आपका ये उम्र ढल जाएगा जिस दिन, और ज्यादा दिन का समय नहीं है, दो तीन साल बाद आप पढ़ाई दोबारा नहीं शुरू कर सकते। इसलिए इस इस समय सब कुछ कीजिए बाबू, समय के साथ खिलवाड़ नहीं कीजिए। दीवार में जब आप कील ठोकिएगा ना, दस पंद्रह बार मारना पड़ता है, कील फाइनली आखिरी हथौड़े से ही जाती है। इसका मतलब ये नहीं कि उससे पहले हथौड़े की कोई अहमियत नहीं थी, समझ आया ना? तो ऐसा नहीं है कि आपको यहां तक आने में इतना आसान हो जाएगा। ऐसे सुनने में लगेगा कि बाप रे बाप होगा तो कुछ काम ही नहीं है, लेकिन वहां पहुंचने तक मैं बहुत काम किया होगा। दाना डाल के कबूतर फंसाया जाता है, बाज नहीं। और अगर किसी ने फंसा लिया ना तो पिंजरा सहित लेके उड़ जाएंगे। आदमी शांत रहता है तो इसका मतलब ये नहीं, मेरी लाइफ एक हैंडपंप की तरह है, दिखता जितना है ना उससे बहुत नीचे है। पढ़ के हम तो यही कहते हैं, यदि पढ़कर भूलना ही है तो पढ़े ही क्यों थे? जब पढ़कर भूलना है तो पढ़े ही क्यों थे?
राइट, बहुत सही कहा।
आप खुद से पूछिए ना। और अगर हार मान जाना है किसी काम से तो शुरू ही क्यों किए थे? अगर खाली हाथ पटना से लौटना है, आए क्यों थे? हा?
तो गाइस ये थी khan sir की वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी तरह और भी धमाकेदार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।